हिंदी में UPSC की तैयारी से संबंधित प्रोग्राम्स को देखने के लिए सब्सक्राइब करें StudyIQ IAS Hindi.
नमस्कार, StudyIQ IAS Hindi में आप सभी लोगों का बहुत-बहुत स्वागत है। मेरा नाम है Manish Shrivastava. आज जिस विषय में हम चर्चा करने वाले हैं वो है चाइना का Chang'e-6 मिशन। ये Chang'e-6 मिशन ने कुछ ऐसा कीर्तिमान रच दिया है जो दुनिया का कोई देश नहीं कर पाया है। क्या किया है चाइना ने, आज चलिए इसको समझने का प्रयास करते हैं कि जैसा आपको यहाँ थंबनेल में भी दिख रहा है कि चीन ने ऐसा क्या रचा है इतिहास। तो यहाँ पर एक आर्टिकल को देखते हैं, China Chang'e probe successfully returns to earth. देखिए सबसे पहले ये जो मिशन था, जब इसने लैंडिंग की थी वो भी एक बहुत बड़ी भाग था, क्योंकि देखिए होता क्या है कि जो चंद्रमा है, चंद्रमा का एक ऐसा हिस्सा जिसको फार साइड कहा जाता है, जो दूर स्थान है, एक चंद्रमा का हिस्सा है जो पृथ्वी से हमेशा नजर आता है, लेकिन जो दूसरा हिस्सा हमें नजर नहीं आता है, वहां तक कोई भी देश जाने के लिए इतना भी प्रयास नहीं करता था। चाहे सोवियत संघ की बात करें, अमेरिका की बात करें, चाहे भारत की बात करें। उसका रीजन यह है कि भाई चंद्रमा पर सबसे बड़ी प्रॉब्लम यह है कि वहां पर वायुमंडल नहीं है। जब वहां पर वायुमंडल का अभाव है, उस वायुमंडल के अभाव का कारण क्या है भाई? गुरुत्वाकर्षण। जैसे पृथ्वी पर गुरुत्वीय त्वरण आपको मिलता है 9.8 मीटर पर सेकंड स्क्वायर, ये एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी या गुरुत्वीय त्वरण कहा जाता है। आप चंद्रमा पर जाएं तो इसका एक बटा छठवां भाग हो जाता है। तो चंद्रमा पर गुरुत्वाकर्षण कम है तो वायुमंडल नहीं है, और वायुमंडल नहीं है तो वायु नहीं है। अब वायु नहीं है तो ग्रीन हाउस गैसेस नहीं है, ग्रीन हाउस गैसेस नहीं है तो रात का तापमान चंद्रमा पर इतना गिर जाता है जब वहां पर सूर्य का प्रकाश नहीं पहुंच पाता। तो सबसे बड़ी चुनौती यही होती है कि चंद्रमा की सतह पर जो इंस्ट्रूमेंट्स भेजे हैं, जो अलग-अलग उपग्रह भेजे हैं, उनको चलाते रहना, क्योंकि भाई बिना सूर्य के प्रकाश में वो कैसे चलेंगे। तो यही प्रॉब्लम थी कि फार साइड जाने पर ज्यादा लोग इस पर फोकस नहीं करते थे। चाइना ने इस तरह से इस प्रोजेक्ट को क्रिएट किया कि फार साइड यानी दूरस्थ स्थान पर गए, वहां से 2 किलो मिट्टी के सैंपल लिया है जो 4 अरब साल पुराने हैं, और उसको लेकर चंद्रमा से चाइना ये मिशन पृथ्वी पर ले आया है, यानी वो पूरे सैंपल्स को लेकर आ गया है। तो ये चाइना ने ऐसा पहला देश बन गया है जो यहां से सैंपल्स लेकर आ रहा है। तो China Chang'e-6 probe successfully returns to earth, create history. तो यहां पर इतिहास रच दिया गया है चीन के द्वारा, bringing samples from moon far side. तो ये जो मून का फार साइड है यही बड़ा महत्वपूर्ण है जो मैं आपको डिस्कस कर रहा था। Samples collected by Chang'e-6 could further help us to understand the moon's history. तो ये जो है इसके बारे में जब अध्ययन किया जाएगा तो ये बहुत सारी चीजें हमें बता सकता है कि भाई जो मून के बनने का जो इतिहास है, मून के गठन की बात करते हैं तो वो कैसा है, यानी चंद्रमा के अंतर्गत इसकी हिस्ट्री क्या है, इसका इतिहास क्या है, उसको समझने में सैंपल मदद करेगा। तो इस आर्टिकल को बहुत अच्छे से हम समझते हैं कि इसमें जो जो बिंदु दिए हुए हैं जो हमारी तैयारी को बेहतर बना सकते हैं। जीएस पेपर 3 से ये जुड़ा हुआ है, स्पेस टेक्नोलॉजी से।
तो उसको हम थोड़ा सा आज डिकोड करेंगे। चलिए आगे बढ़ेंगे। लेकिन यही जो सारे सब्जेक्ट्स हैं जैसे हम यहाँ पर अभी डिस्कस कर रहे हैं, इनको आपको डिटेल में अगर हमारे फाउंडेशन बैच के साथ जोड़कर पढ़ना है तो आप फाउंडेशन बैच का पार्ट बन सकते हैं। 30 जून तक इस बैच का आप हिस्सा बन सकते हैं और बहुत ही कम प्राइस में अभी आपको ये बैच एनरोल करने मिल रहा है, जिसकी फीस मात्र 25,999 है, जिसमें 18 बुक्स का सेट आपके घर पर डिलीवर होगा। आपको वन टू वन मेंटोरशिप इसमें मिलेगी, ग्रुप मेंटोरशिप मिलेगी, नोट्स, क्रक्स, ये सारी फैसिलिटीज मिलेंगी, एनसीईआरटी की क्लासेस, सी सेट की क्लासेस, करंट अफेयर्स प्रोग्राम और साथ में आपको मंथन सेशन जो कि ग्रुप डिस्कशंस होते हैं वो भी आपको इसमें इजीली अवेलेबल रहेंगे। तो इसमें जैसे हिंदी बैच अभी पॉलिटी से शुरू होने वाला है और इसमें सीधे तौर पर आपको ये 30 जून तक ग्रेट लर्निंग डेज में ये फीस आपको 25,999 मिलेगी, नहीं तो ये फीस बढ़ जाएगी। आप 30 के बाद भी दूसरे बैचेस में एनरोल कर सकते हैं, लेकिन आपके पास समय कम है। नेक्स्ट ईयर का जो एग्जाम है वो 25 मई को है। तो जो स्टूडेंट्स किसी भी तरह से असमंजस में हैं, जल्दी से इसमें एडमिशन लेकर अपना स्थान जो है रिजर्व कर लीजिए। चलिए आ जाते हैं आर्टिकल्स पर। इसके अलावा आपको इस लेक्चर की पीडीएफ मेरे टेलीग्राम ग्रुप से मिलेगी। एडमिशन रिलेटेड कोई भी क्यूरीज हैं तो ये मेरी इंस्टा आईडी है, यहाँ पर आकर आप क्वेश्चंस पूछेंगे, या एकेडमिक रिलेटेड भी कोई डाउट होगा। चलिए हम जिस मिशन की बात कर रहे हैं वो चाइना का मिशन है Chang'e-6 मिशन, जिसने ये कमाल कर दिया है कि चंद्रमा की उस जगह से जहां दूसरे देश पहुंच नहीं पाए हैं वहां से सैंपल भी ले आए हैं, मिट्टी भी ले आए हैं। उसकी मिट्टी को आप सोचिए, चंद्रमा की सतह से उस मिट्टी को ड्रिल करना, ड्रिल करने के बाद उस सैंपल को इकट्ठा करना, उस सैंपल को वापस से फेच करना, यानी पृथ्वी पर वापस लाना बड़ी चुनौती थी। हमको तो लग रहा है भाई कहीं से घर के पास से आप मिट्टी उठा कर ले आओ, लेकिन वो नहीं है। यहां पर चंद्रमा की सतह पर जाकर उस प्रोजेक्ट को मेंटेन करना, वहां पर बिना सूर्य के प्रकाश, कई बार सूर्य का प्रकाश जब नहीं पहुंच पा रहा है तो उसमें अपने इंस्ट्रूमेंट्स को वर्किंग रखना, तो ये चाइना ने बहुत ही कॉम्प्लिकेट मिशन को यहाँ पर सक्सेस किया है। तो क्या किया है, चांद के सबसे अंधेरे हिस्से से मिट्टी लाया है चीन। ये बहुत बड़ी जो है एक उपलब्धि है चाइना के पास। तो चीन का जो मून मिशन है, इसी मून मिशन के लिए एक शब्द और चलता है, आप इसके लिए एक शब्द जरूर याद रख लीजिए जिसको कहा जाता है लूनर मिशन। तो चंद्र चीन का जो लूनर मिशन है, चांद की सतह से मिट्टी लेकर धरती पर पहुंच गया है और इसके साथ वो पहला देश बन गया है जो चांद के अंधेरे हिस्से से सैंपल लाने में सफल रहा है। तो आप समझ पा रहे होंगे कि अंधेरे हिस्से से लाना क्यों मुश्किल है, क्योंकि एक तो गुरुत्वाकर्षण बल के कारण वहां वायुमंडल नहीं है, तो रात का टेम्परेचर माइनस एक सौ पचास डिग्री के आसपास भी पहुंच जाता है, मतलब जब वहां पर सतह पर तापमान सूर्य नहीं पहुंचता है। अब सोचिए जो हमारे इंस्ट्रूमेंट्स थे, विक्रम लैंडर, प्रज्ञान रोवर, वो क्यों नहीं चल पाए चौदह दिन बाद? क्योंकि वो चौदह दिन की जो रात थी उसमें माइनस एक सौ अस्सी डिग्री सेल्सियस पर जब वो पहुंचा तो वो इंस्ट्रूमेंट नहीं चल पा रहे थे। अब सोचिए ये उसी सतह से लेकर आए हैं जहां पर सूर्य का प्रकाश नहीं पहुंच रहा है, जहां सबसे अंधेरी जगह जो है चंद्रमा के अंतर्गत है। चीन नेशनल स्पेस एडमिनिस्ट्रेशन, जो वहां की, जैसे हमारी इसरो है, नासा है, ऐसे ही चाइना की जो स्पेस एजेंसी है उसका नाम है चाइना नेशनल स्पेस एडमिनिस्ट्रेशन। और इसका क्या है, चैंग ई लैंडर तिरपन दिन बाद कैप्सूल में सैंपल लेकर धरती पर लौटा है। तो ये तिरपन दिन से वहां पर था, उसने ये सारे वर्क को कंप्लीट किया और वापस से सैंपल लेकर ये आया है। चीन ने तीन मई को Chang'e-6 मिशन लॉन्च कर दिया था और इसका प्रोब का लक्ष्य चांद के सबसे दूर वाले हिस्से, जहां अंधेरा होता है, जहां सूर्य का प्रकाश नहीं पहुंचता है, जाकर सैंपल इकट्ठा करके इन्हें धरती पर भेजना था और उसने ये पूरा प्रोसेस कंप्लीट कर लिया। तभी तो कहा जा रहा है कि उसने इतिहास रचा है। तो चांद के सबसे अंधेरे हिस्से से अगर हम बात करें तो इसका फायदा क्या होगा? चाइना का कहना है कि दो हज़ार तीस तक हम इंसान को चांद पर भेजने का लक्ष्य रखा है। हालांकि नील आर्मस्ट्रॉन्ग जा चुके हैं, लेकिन इनका जो रिसर्च है वो ये है कि वो उस क्षेत्र पर भेजना जहां पर चंद्रमा की सतह अंधेरी है, जहां पर सूर्य का प्रकाश नहीं पहुंच पा रहा है, वहां ह्यूमंस को भेजना, वहां की मिट्टी को समझना, क्योंकि यहां पर दावे किए गए थे कि यहां पर जो बर्फ है वो बर्फ का क्षेत्र है, यहां पानी की भी सैंपल्स की बात है। तो इसके लिए चाइना ने इस मिशन को लॉन्च किया था। तो चांद पर भेजने का लक्ष्य रखा है और ये मिशन भी उसी टारगेट का एक हिस्सा है। दूसरी अगर हम बात करें तो अभी चांद पर जा चुके सभी दस लूनर मिशन पास वाले हिस्से जो हमें दिखते हैं वहां पर ही पहुंचे हैं। इनमें भारत और अमेरिका भी शामिल है, जिसमें आप चंद्रयान तीन का भी नाम ले सकते हैं। दूसरा, ऐसे में चांद ने फार साइड से सैंपल लाकर स्पेस रेस में अमेरिका को कड़ी चुनौती दी है। तो यहां पर बात करें तो ऐसे में चीन की बात करें या चांद नहीं, चीन ने जो फार साइड यानी दूर स्थान से लाकर अमेरिका को एक बहुत बड़ी चुनौती किसने दी है, तो चाइना ने दी है। और इस पर जो है चाइना ये पूरा सैंपल लाया है, अब इसकी रिसर्च की जाएगी और ये माना जा रहा है कि इस पर जो इन्फॉर्मेशन होगी वो चाइना सबके साथ साझा करेगा। तो ये जो Chang'e-6 मिशन था बहुत ही महत्वाकांक्षी मिशन था चाइना का, और इसने जो उन्नीस सौ सत्तर में, क्योंकि अगर हम उन्नीस सौ सत्तर के दशक की बात करें तो उन्नीस सौ सत्तर से चंद्रमा पर अध्ययन बंद कर दिया गया था, क्योंकि इस समय तक सोवियत संघ और अमेरिका इन्होंने लगभग सभी चीजें चंद्रमा पर अध्ययन कर ली थी, तो इनको कुछ और बाकी जानने का इंटरेस्ट था नहीं। दो हज़ार आठ में भारत को इसका क्रेडिट देना चाहिए, जब हमने चंद्रयान तीन, चंद्रयान प्रथम को भेजा तो चंद्रयान प्रथम में कुछ इंस्ट्रूमेंट्स लगे थे, कुछ नासा के भी इंस्ट्रूमेंट्स थे, उन्होंने पुष्टि करी कि चंद्रमा पर जल है, और तब से ये पूरा का पूरा अनुसंधान होना चालू हुआ। और फिर दो हज़ार उन्नीस में भारत का एक मिशन फेल रहा, क्योंकि हमारा मिशन चंद्रयान टू में क्रैश हो गया था। फिर चंद्रयान तीन के बाद बाकी देशों ने भी इंटरेस्ट लेना चालू किया, तो चाइना भी इसी इंटरेस्ट के तौर पर चैंग ई जो Chang'e-6 मिशन था उसको लॉन्च किया था। अब यहाँ से कितनी मिट्टी लाया है, तो 2 किलो मिट्टी चांद का जो ये मिशन था वो लेकर आया है। तो दरअसल अब तक की रिसर्च में संभावना जताई गई थी कि चांद के इस हिस्से पर बर्फ के तौर पर पानी मौजूद है, ये बताया जा रहा था। तो इसी को लेकर, क्योंकि भारत ने भी क्लेम किया था कि जल है यहाँ पे, तो हुआ ये कि अमेरिका भी चांद के इसी हिस्से पर अपना बेस बनाना चाहता है और रिपोर्ट के मुताबिक Chang'e-6 मिशन अपने साथ चांद की सतह से 2 किलो मिट्टी लेकर आया है। तो पहले इसकी रिसर्च की जाएगी, इसमें क्या वाटर कंटेंट है इसको भी देखा जाएगा। चांद की सतह से सैंपल इकट्ठा करने के लिए ड्रिल और रोबोटिक आर्म का इस्तेमाल किया गया। अब सोचिए ना, जैसे आपको ही मिट्टी खोदनी है तो कुछ ना कुछ तरीके का आपको इंस्ट्रूमेंट चाहिए। अब चंद्रमा पर जाकर उसको ऑपरेट धरती से करना है, तो ये बड़ा कॉम्प्लिकेटेड मिशन था जो चाइना ने सफलतापूर्वक किया है। दूसरा, इसके जरिए चांद पर मौजूद 4 अरब साल पुराने क्रेटर, क्रेटर वो क्षेत्र होता है जहां से ज्वालामुखी का उद्गार होता है, तो ऐसा एक क्रेटर था जो 4 अरब साल पुराना था, वहां से इस सैंपल को एक कैप्सूल में डालकर री एंट्री व्हीकल के जरिए पृथ्वी पर लाया गया है। चीन के वैज्ञानिक अब सैंपल पर रिसर्च करेंगे। इस दौरान चांद के साथ ही धरती और सोलार सिस्टम के बनने को लेकर स्टडी भी की जाएगी, कैसे चंद्रमा बना, कैसे उसका इतिहास रहा, तो ये सारी चीजें, क्योंकि बहुत पुराना सैंपल हमारे पास लगा है। इसके अलावा चीन की रिसर्च पूरी होने के बाद इसे दूसरे देशों से साझा किया जाएगा। तो चाइना ने कहा है कि भाई हम पहले रिसर्च करेंगे, उसके बाद जो भी इंफॉर्मेशन होगी तो हम सारी स्पेस एजेंसीज के साथ उन इंफॉर्मेशन को शेयर भी करेंगे। यहां पर एक बहुत महत्वपूर्ण चीज याद रखना, ये एटेकन बेसिन वो क्षेत्र था जहां पर Chang'e-6 मिशन लैंड हुआ था और उसके बाद ही इसने वहां के नियर बाय रीजन से जो क्रेटर है 4 अरब साल पुराना, उससे सैंपल्स को कलेक्ट किया है। तो Chang'e-6 3 मई को साउथ पोल एटिकन बेसिस पर जो एटिकन बेसिन है उस पर लैंड हुआ था और यहाँ चांद के 3 सबसे बड़े और प्रमुख जमीनी हिस्सों में से एक है, इसलिए इसकी साइंटिफिक वैल्यू बहुत ज्यादा है। और यहाँ पर ये जब चाइना ने लैंडिंग भी की थी तो एक बड़ा ही महत्वपूर्ण मिशन बताया गया था। चीन ने अपने इस मिशन के दौरान दूसरे देशों के पेलोड लेकर भी गया, जिसमें पाकिस्तान, फ्रांस, इटली और यूरोपियन स्पेस एजेंसी शामिल थे। इसका मकसद इन देशों के साथ स्पेस को कॉपरेशन बढ़ाना है। तो चाइना ने इसमें पाकिस्तान के भी इंस्ट्रूमेंट्स का इस्तेमाल किया है, तो ये याद रख लेना। इसके अलावा चांद का फार साइड, क्योंकि बार बार हम कह रहे हैं कि भाई ये फार साइड पर गया है, तो असल में ये फार साइड क्या है इसको भी समझ लीजिए। चांद का फार साइड वो हिस्सा है जो धरती से दूर है, इसे कभी-कभी चांद का अंधेरे वाला हिस्सा भी कहा जाता है। ऐसा इसलिए क्योंकि ये हिस्सा हमेशा नजर नहीं आता है और इसके बारे में बहुत कम जानकारी हमारे पास है। और चीन स्टेट मीडिया शिन्हुआ की रिपोर्ट के मुताबिक चांद के दूर के हिस्से और धरती के बीच कम्युनिकेशन का समर्थन करने के लिए चीन 2024 के पहले 6 महीने के दौरान रिले सैटेलाइट, जिसका नाम है क्यू यू कायो 2 या फिर मैगपाई ब्रिज को लॉन्च करने की योजना बना रहा है ताकि वहां से कम्युनिकेशन किया जा सके। तो ये चाइना ने Chang'e-6 मिशन के अंतर्गत ये सारी उपलब्धियां हासिल की हैं। तो यहां पर अभी हम जो बात कर रहे हैं कि लूनर मिशंस के अंतर्गत अभी तक हमारे पास जो मिशंस थे, या तो चंद्रमा की कक्षा के पास से गुजरना था या इसके आसपास चक्कर लगाना था, जिसमें हम फ्लाई बाय मिशंस की बात करते हैं।
इसी में हम ऑर्बिटर मिशन की भी बात कर लेते हैं जिसमें कक्षीय मिशन होता है, या इम्पैक्ट मिशन की बात करते हैं, या लैंडर मिशन की बात करते हैं, रोवर मिशन की बात करते हैं, ह्यूमन मिशन की बात करते हैं। लेकिन अभी चाइना जो कर रहा है वो लैंडर मिशन के जरिए ही यहाँ से सैंपल भी ले आया है, तो ये एक बड़ी महत्वपूर्ण चीज की है। भारत ने भी लैंडिंग करी है, लेकिन भारत अभी सैंपल नहीं ला पाया है। तो भारत का दावा है कि हम हमारा विक्रम लैंडर और प्रज्ञान रोवर लाएंगे, लेकिन अभी तो नहीं लाए हैं। लेकिन चाइना ने वहां से सैंपल को इकट्ठा कर लिया है। तो ये खास चीज थी जो आपको पता होनी चाहिए। आशा करता हूं ये आपको समझ में आया होगा। ऐसे ही बहुत सारे साइंस टेक के भी टॉपिक हैं और आप सारी चीजें फाउंडेशन से अगर प्रिपेयर करना चाहते हैं तो आप हमारे बैचेस का हिस्सा बन सकते हैं। न्यू सीजन हिंदी बैच 2025 हिंदी में अवेलेबल है। 30 जून तक इसमें एडमिशन लेने पर आपको मिनिमम फीस में ही एडमिशन मिल जाएगा। 25,999 अभी फीस चल रही है। मनीष लाइव कोड यूज करेंगे तो आपको आसानी से इसमें एनरोल करने मिलेगा। ये मेरे इंस्टा आईडी है, इस पर भी आप जुड़ सकते हैं। बाकी ये जो है टेलीग्राम आईडी, यहाँ से आपको पीडीएफ वगैरह मिल जाती है। एडमिशन रिलेटेड कोई भी क्यूरीज है, Manish Shrivastava जीएस, ये मेरी इंस्टा आईडी पर आप कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। आपको सेशन कैसा लगा है मुझे जरूर बताएंगे। मिलते हैं अगले सत्र में। Thank you very much for watching this. Have a great day.
Hindi में UPSC की तैयारी से संबंधित प्रोग्राम्स को देखने के लिए सब्सक्राइब करें StudyIQ IAS Hindi.